ये कहानी बॉर्डर बनने के 95 इयर्स बाद की है, जहां एबी नाम के एक छोटी सी लड़की को देखते हैं जो जंगल में कहीं खो गई थी, लेकिन उसके पापा उसे ढूंढ लेते हैं और फिर स्टार की मदद से घर का रास्ता ढूंढने का तरीका सिखाते हैं। अब एक साल बाद का सीन देखते हैं, जहां सिक्योरिटी डिपार्टमेंट का हेड विलियम अपने सैनिकों के साथ एबी के डैड और उसके साथियों को अरेस्ट करने आए होते हैं। यहाँ पता लगता है कि एबी का डैड एक साइंटिस्ट है जो विलियम के लिए ही काम करता था। एबी के डैड विलियम से एक घंटे का मोहलत मांगता है ताकि एबी को सुलाने के बहाने अपने इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट को सीक्रेट तरीके से छुपा सके, लेकिन ऐसा करते हुए एबी उन्हें देख लेती है। इस पर डैड उसे चुप रहने को कहता है और एक स्पेशल लॉकेट देकर हमेशा अपने पास रखने को कहता है। इसके बाद विलियम एबी के डैड और उसके साथी सभी को बिना चेक करे ही इन्फेक्टेड बताकर क्वारंटीन के नाम पर अरेस्ट कर लेते हैं और इस तरह से एबी के डैड को उससे छीन लिया जाता है। अब आठ साल बाद का सीन दिखाया जाता है। एबी जो कि अब बड़ी हो चुकी थी, सोते हुए हवा में तैर रही होती है। नींद खुलते ही एबी डैड का दिया हुआ लॉकेट पहनकर अपने काम पर निकल पड़ती है। यहाँ बताया जाता है कि बहुत साल पहले बायोलॉजिकल वार के वजह से एक इन्फेक्शन फैल चुकी थी, जिससे बचने के लिए शहर के चारों ओर एक बॉर्डर बनाया गया जो शहर को बाहर के बाकी दुनिया से अलग करता है। लेकिन महामारी अभी तक खत्म नहीं हुई थी, इसीलिए जो भी इन्फेक्टेड होता है उसे एक स्पेशल डिवाइस से चेक करके क्वारंटीन कर दिया जाता है। तभी देखते हैं एबी अभी भी अपने डैड को मिस कर रही थी। उसी रात एबी और उसके दोस्तों की झड़प दूसरे ग्रुप से हो जाती है, जहां इंस्पेक्टर्स आकर के सभी को पकड़ लेते हैं। लेकिन उसी दौरान हाथापाई में एक इंस्पेक्टर का मांस निकल जाता है, जो और कोई नहीं एबी के डैड के दोस्त अंकल रॉय थे, जिसे उसके डैड के साथ ही ले गए थे। पर एबी पकड़े जाने के डर से यहाँ से भाग जाती है। अगले दिन एबी घर से बाहर जाने से भी डर रही थी, लेकिन उसके मॉम के जीत के वजह से आखिरकार उसे मार्केट जाना ही पड़ता है, जहाँ फिर से इंस्पेक्टर रॉय उसका पीछा करते हुए उसके घर तक आ जाता है। तभी पीछे से एबी की मॉम रॉय के सर के ऊपर बोतल दे मारती है, जिससे रॉय वहीं पर बेहोश हो जाता है, जिसका फायदा उठाकर ये लोग रॉय से इंटेरोगेट करने लगते हैं, क्योंकि एबी को लगता है अगर रॉय अंकल जिंदा है तो उसके डैड भी जिंदा होंगे। लेकिन रॉय को उसके डैड के बारे में कुछ भी मालूम नहीं होता। रॉय कहता है कि उसके पास इंस्पेक्टर बनने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं था, नहीं तो वो लोग उसके फैमिली को मार देते, जिससे वो सीक्रेटली मिलता रहता है। इस पर एबी रॉय से उसके डैड को ढूंढने में मदद करने को कहती है, नहीं तो उसके फैमिली के बारे में सभी को बता देगी। इस पर रॉय इथन ब्लैक के बारे में बताता है कि शायद उसे तुम्हारे डैड के बारे में कुछ पता हो, क्योंकि उसी के वजह से ये महामारी फैली थी। अब अगले दिन एबी रॉय का दिया हुआ टनल का मैप लेकर चुपके से सिक्योरिटी डिपार्टमेंट में घुस जाती है और फिर वहां से भागकर इथन ब्लैक के कमरे में चली जाती है। लेकिन यहाँ पता लगता है कि क्वारंटीन किए हुए लोगों के लिस्ट में उसके डैड का नाम ही नहीं है, इसीलिए वो ईथन ब्लैक का पीछा करते हुए उसके गाड़ी के डिक्की में छुप जाती है।
जो सिक्योरिटी डिपार्टमेंट के उस एरिया में जा रहा था जहां पर इन्फेक्टेड लोगों को टेम्पोररी रखा जाता है। पर तभी एक मिस्टीरियस पर्सन उसका रास्ता रोक लेता है, जिसके हाथ में एक मैजिकल वेपन था, जिसे ईथन ब्लैक के खोपड़ी में सटाकर उसके साथ अपने कई साथियों को लेकर सिक्योरिटी डिपार्टमेंट के कंपाउंड में घुस जाते हैं। एबी भी मौका देखकर चुपके से बिल्डिंग में घुस जाती है कि तभी सायरन बजने लगती है। दरअसल मिस्टीरियस पर्सन के साथियों ने मैजिकल युद्ध छेड़ दिया होता है, जिसमें से एक अटैक एबी को भी लग जाती है, पर एबी के लॉकेट की वजह से केवल बेहोश होती है। इस पर वो मिस्टीरियस पर्सन एबी को अपने साथ लेकर चला जाता है, लेकिन एबी का लॉकेट वहीं रह गया था, जिसे विलियम उठा लेता है। अगले दिन जब एबी को होश आती है तो वो अपने आप को एक अजीब जगह पाती है, इसीलिए वहाँ से भागने लगती है। लेकिन बाहर का नज़ारा देखकर तो और भी हैरान हो जाती है, क्योंकि यहाँ सब कुछ मैजिकल होता है, जैसे मानो एबी किसी मैजिकल सिटी में पहुँच गई हो। यहाँ एबी की मुलाकात स्पेंसर से होता है, जो नए लोगों को जादू सिखाता है। वो एबी को बताता है कि तुम्हारे अंदर एक स्पेशल टाइप की पावर है जो केवल कुछ खास लोगों में ही होती है। इसके बाद मार्कस नाम के एक बाबा को देखते हैं, जो जल्दी से एबी को चेक करके बताता है कि लड़की तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। इस पर एबी को लगता है कि वो इन्फेक्टेड हो गई है। ये सुनकर स्पेंसर एक राज की बात बताता है कि इन्फेक्शन नाम का कोई चीज नहीं होती, दरअसल अथॉरिटी ने ही ये अफवाह फैलाई है ताकि इन्फेक्शन के नाम पर स्ट्रेंज लोगों से उसका मैजिक छीनकर पूरी दुनिया पर राज कर सके। इसके बाद एबी गलती से एक डिवाइस को ट्रिगर कर देती है, जिससे बहुत सारी मैजिकल एनर्जी निकलती है और इसी वजह से वहाँ इंस्पेक्टर्स आने लगते हैं। ये देखकर सभी लोग जल्दी से सारे सामान को छुपाकर इस जगह को एक स्लम एरिया में बदल देता है, जिससे इंस्पेक्टर को बिल्कुल भी शक नहीं होता। इसके बाद पता लगता है कि वो मिस्टीरियस पर्सन का नाम बेल है, जो इन सभी का लीडर है। एबी की पावर बहुत ज्यादा होने की वजह से स्पेंसर बेल से उसे ट्रेन करने को कहता है, पर बेल के अकॉर्डिंग लड़कियां वॉरियर नहीं बन सकती, इसीलिए केवल एक सेशन के लिए रेडी होता है और एबी को एक डिवाइस देकर 10 सेकंड का टाइम देता है, जिसमें उसे डिवाइस को ट्रिगर करना होगा। बट एबी ऐसा नहीं कर पाती, इसीलिए बेल उसे फिर से स्पेंसर के पास ट्रेनिंग के लिए भेज देता है। साथ ही उसे भागने से भी मना करता है, क्योंकि बेल के अकॉर्डिंग अगर वो इंस्पेक्टर के हाथ लग गई तो उसके ठिकाने का पता चल जाएगा, जो स्ट्रेंज लोगों के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। अगले दिन स्पेंसर डिवाइस के बारे में बताता है कि ये एक इंजन है जो पावर को डायरेक्शन देता है। इसके शेप से इसके काम का पता लगता है, जैसे कि किसी भी एलिमेंट के नेचर को कंट्रोल करने के लिए ओवल शेप, ऑब्जेक्ट पर स्क्वायर शेप और लास्ट वाला ट्रायंगुलर शेप जो लोगों पर काम करता है। इसी दौरान स्पेंसर मैजिक से किसी चीज को मिरर में छुपा कर दिखाता है, जो देखकर एबी को उसके डैड के द्वारा छुपाए गए इंसिडेंट्स याद आता है। इसीलिए एबी जल्दी से अपने घर जाकर डैड का छुपाया हुआ सामान निकाल लेती है, जिसमें किसी तरह के डिजाइन डॉक्यूमेंट के साथ एक डिवाइस भी होता है। अब एबी की मॉम बताती है कि उसके डैड के पास भी मैजिकल पावर्स थे, जिसके मदद से उन्होंने तुम्हें बचाने के लिए एक लॉकेट बनाया जिससे तुम्हारी पावर्स छुपी रहे, लेकिन अब वो लॉकेट खो चुकी है, इसीलिए मॉम उसके पावर्स को छुपा कर रखने को कहती है ताकि इंस्पेक्टर को उसके बारे में पता न लगे। इसके बाद रॉय अंकल उस डिजाइन को देखकर बताता है कि ये तो स्काई टावर का नक्शा है, जो एक तरह का जेल है जहाँ पर स्ट्रेंज लोगों को कैद करके रखा जाता है। इस पर एबी उस टनल में जाने के लिए फिर से रॉय अंकल को ब्लैकमेल करने लगती है। अगले सीन में देखते हैं बेल सिक्योरिटी डिपार्टमेंट पर हमला करने का प्लान बना रहा था। तभी एबी अपने साथ लाए उस नक्शे को दिखाकर बताती है कि हमारे लोगों को उन लोगों ने इसी जगह पर रखा है, इसीलिए हमला करने के बजाय हम फ्लाइंग मशीन से जाकर अपने लोगों को छुड़ा सकते हैं। इस पर बेल गुस्सा होकर उसे डांट देता है क्योंकि यहाँ का लीडर बेल था, ना कि एबी। साथ ही उसके डैड के बारे में भी सभी को बता देता है कि उसके डैड की वजह से ही आज हम सब इस हालात में है। अपने डैड के बारे में ये सब सुनकर एबी वहाँ से चली जाती है और फिर रात में प्लान के अकॉर्डिंग अंकल रॉय के साथ टनल के एंट्रेंस की ओर जाने लगती है। लेकिन रास्ते में ही विलियम इंस्पेक्टर्स के साथ उन्हें घेर लेते हैं क्योंकि रॉय ने एबी को धोखा दे दिया था। विलियम कहता है तुम तो बड़ी हो चुकी हो और स्मार्ट भी, जस्ट लाइक अपने डैड की तरह, जिस तरह उसने एक लॉकेट की मदद से तुम्हारे पावर को छुपा कर रखा ताकि हमें पता न लगे। इसीलिए एबी को भी अपने टीम में आने को कहता है, पर एबी मना कर देती है, जो विलियम को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और रॉय से उसे मारने का ऑर्डर दे देता है। लेकिन रॉय कोई मर्डरर नहीं था, इसीलिए वो भी एबी को मारने से मना कर देता है, जैसे विलियम की कोई इज्जत ही ना हो। इस पर विलियम गुस्से में रॉय को ही मार देता है। अब क्योंकि रॉय मर चुका था, इसीलिए एबी को मारने का काम ईथन को दिया जाता है, जो एबी पर अपना वेपन तान कर ट्रिगर करने ही वाला था कि बेल आकर एबी को बचा लेता है। यहाँ बेल का मैजिक स्ट्रॉन्ग होने के बावजूद भी वो विलियम के चंगुल में फंस जाता है, इसीलिए विलियम जल्दी से उसका पावर छीनने लगता है। पर इससे पहले कि वो पूरी तरह से पावर को छीन पाता, एबी विलियम पर हमला करके उसे बेहोश कर देती है और बेल को लेकर उसके अड्डे पर पहुंच जाती है। बेल बहुत घायल हो चुका था, लेकिन कोई बात नहीं, क्योंकि हमारे पास जादूगर मार्कस बाबा है, जो अपने कड़ी तपस्या से बनाए हुए काढ़े की मदद से एक ही दिन में बेल को ठीक कर देता है। अब एबी बेल को अपने डैड का डिवाइस दिखाता है, जिसे देखकर बेल के आंखों में चमक आ जाती है, क्योंकि वो एक तरह का की था जिससे कैदियों के जेल को खोला जा सकता है। अब बेल बताता है कि बाउंड्रीज बनने के पहले यहाँ पर फेरीज भी रहा करती थी, लेकिन सिक्योरिटी डिपार्टमेंट ने जबरदस्ती उन्हें काम पर लगा दिया। दरअसल इस डिवाइस के अंदर फेरी कैद होती है और उसी की मदद से ये डिवाइस चलती है। बेल से ये भी पता लगता है कि विलियम ने उसके पेरेंट्स को मार दिया है, इसीलिए उसने ये जंग छेड़ी ताकि बदला ले सके और ऐसा करके वो इस शहर को भी आजाद कर देगा। लेकिन एबी बेल के अपोजिट सोचती है, वो कैदियों को छुड़ाने की बात करती है। दरअसल एबी कैदियों के पीछे अपने डैड को ढूंढना चाहती थी, क्योंकि वो अपने डैड को 10 सालों से मिस कर रही थी। दोनों के रास्ते अलग होने के वजह से एबी यहाँ से चली जाती है और फिर अगले दिन एबी मैप लेकर टनल में घुस जाती है। वहीं बाहर बेल भी अपने साथियों के साथ हमला करके मेन गेट को तोड़ देता है, लेकिन तभी अंदर से एबी चीखते हुए बाहर आती है। ये एक ट्रैप है, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। बहुत सारे इंस्पेक्टर्स उन पर अटैक कर देते हैं, इसीलिए ये लोग भी काउंटर अटैक करते हुए भागने लगते हैं, जिसमें बेल के बहुत सारे साथी मारे जाते हैं। इस पर बेल सभी से जाने को कहकर खुद इंस्पेक्टर्स पर हमला करने लगता है। इधर एबी के साथ बाकियों को इंस्पेक्टर्स घेर लेते हैं, इसीलिए एबी भी अपने डिवाइस को ट्रिगर करके बहुत सारे इंस्पेक्टर्स को एक ही बार में ढेर कर देती है, जिसमें वो खुद भी बेहोश हो जाती है। इसीलिए सभी एबी को लेकर चले जाते हैं, लेकिन बेल वहीं रुककर अपने जादू से आसमान में एक सिग्नल भेजता है ताकि लोगों में उम्मीद की किरण जगे। लेकिन ऐसा करके वो खुद पकड़ा जाता है और हमें पता लगता है कि बेल के ही एक साथी ने उसे धोखा देकर उसके प्लानिंग का इन्फॉर्मेशन विलियम को दे चुकी थी। वहीं दूसरी तरफ बेल के पकड़े जाने के वजह से सभी हार मान चुके थे। ये देख एबी उन सभी को समझाने की कोशिश करती है, लेकिन कोई भी उसे सुनने के लिए तैयार नहीं होता। इसीलिए एबी अपने डिवाइस को ओपन कर देती है, जिसमें से एक फेरी निकलती है, जिसे देखकर सभी उठ खड़े हो जाते हैं। अब एबी सभी को मोटिवेट करते हुए बताती है कि हम शहर के बाहर जाकर उन सभी को छुड़ाएंगे जिन्हें इंस्पेक्टर्स ने कैद करके रखा है, और वहां तक जाने का रास्ता ये फेरी हमें बताएगी। इतना अच्छा भाषण सुनकर सभी एबी का साथ देने के लिए मान जाते हैं। इसके बाद अगले दिन सभी अपने प्लान के अकॉर्डिंग टनल के रास्ते फ्लाइंग मशीन में घुसकर बेल को छुड़ा लेता है। फिर नॉर्मन उसी फ्लाइंग मशीन को उड़ाकर फेरी को फॉलो करते हुए शहर से बाहर जाने लगते हैं। पहली बार शहर के बाहर का खूबसूरत नजारा देखकर सभी खुश हो जाते हैं। अब कुछ टाइम बाद ये सभी सिक्योरिटी डिपार्टमेंट के टावर तक पहुंच जाते हैं, जहां पर कैदियों को रखा जाता है। बेल इंस्पेक्टर का भेष लेकर यहाँ के सभी इंस्पेक्टर को बंदी बना लेता है और सभी से एबी के डैड को ढूंढने को कहता है, लेकिन पूरे टावर में कहीं भी एबी का डैड नहीं मिलता। यहाँ बाकी कैदियों को देखकर पता लगता है कि सिक्योरिटी डिपार्टमेंट वाले इन सभी के मैजिक को छीनकर एक डिवाइस में स्टोर कर रहे थे, जिन्हें और कोई नहीं एबी के डैड ने ही बना कर दिया था। मार्कस बाबा डिवाइस को तोड़ने का ट्राई करता है, बट इन छोटे मोटे मैजिक अटैक से डिवाइस पर कोई भी असर नहीं पड़ता, क्योंकि इस डिवाइस को डिस्ट्रॉय करने के लिए पावरफुल मैजिक चाहिए होगी। इसीलिए एबी उस डिवाइस के डिजाइन को देखने लगती है कि तभी अपने डैड के सपने में चली जाती है, जहां पर उसके डैड बता रहे होते हैं कैसे आग जलाने के लिए तीन चीजों की जरूरत पड़ती है, ईंधन, हवा और चिंगारी। इसी तरह इस डिवाइस को भी डिस्ट्रॉय करने के लिए तीन चीजों की जरूरत होगी। सो एबी को समझ आ जाती है कि क्या करना है, पर तभी बेल इंस्पेक्टर्स के आने का खबर देता है, लेकिन एबी को फॉर्मेशन बनाने के लिए थोड़ा और टाइम चाहिए था, इसीलिए बेल बाकियों के साथ इंस्पेक्टर्स को बाहर ही रोकने लगता है। विलियम भी बेल के साथियों को गाजर मूली की तरह काटने लगता है। इधर एबी और नॉर्मन तीन तरह के इंजन को एक साथ मिलाकर उस पर एक लेंस रख देती है, पर तभी फिर से एबी अपने डैड के सपने में चली जाती है, जहां हम देखते हैं कि कैसे डिवाइस को ऑन करने के लिए उसके डैड ने खुद को सेक्रीफाइस कर दिया था, जिससे वो समझ जाती है कि उसके डैड ने जानबूझकर उसके मेमोरी में हिंट छोड़ा था ताकि एक दिन वो यहाँ आकर इस डिवाइस को डिस्ट्रॉय कर सके। इधर विलियम और बेल आपस में भिड़ गए होते हैं, क्योंकि बेल का मैजिक विलियम ऑलरेडी छीन चुका था, इसीलिए बेल कमजोर पड़ने लगता है। उधर एबी फॉर्मेशन कंप्लीट करके मिरर के थ्रू अपनी पावर की मदद से तीनों इंजन को ट्रिगर कर देती है, जिससे एक साथ बहुत सारी एनर्जी निकलकर लेंस के थ्रू डिवाइस के एक पॉइंट पर पड़ती है, जिससे वो डिवाइस वहीं पर टूट जाता है। और देखते ही देखते स्टोर किए हुए सारे मैजिक्स उन सभी को वापस मिल जाती है जिनसे उनका मैजिक छीना गया था। इधर बेल को भी उसका पावर वापस मिल जाता है, इसीलिए बिना देर किए विलियम को वहीं पर मार देता है और इस तरह से इन लोगों ने पूरे शहर को सिक्योरिटी डिपार्टमेंट से आजाद कर दिया। इसी के साथ बेल और एबी एक दूसरे को किस करके मूवी का रोमांटिक दी एंड कर देते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.